नमस्कार दोस्तो आज का ये वीडियो मैं ग्राउंड बीम के उपर लाया हूँ आज के इस वीडियो में ग्राउंड बीम के बारे में जो बाते मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तो सबके लिए फायदे मन है और हेल फूल है क्योंकि घर सभी बनवाते हैं दोस्तो और घर एकी बार बनता है तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूँ ग्राउंड बीम देते समय कौन सी गलती आपको नहीं करनी है और कौन-कौन सी बातों को ध्यान रखना है सबसे पहले बता रहा हूँ दोस्तो ग्राउंड बीम देने से पहले आपको क्या करवा लेना है जो लाइन में आप बीम देने वाले है जिस कौलमों के उपर बीम आप देने वाले है वहापर का मिट्टी जमिन जो है एक लेवल करना है उसके बाद ही यीटो का एक लेयर लगा देना है अगर मिट्टी एक लेवल नहीं किया तो बीम का थिकनेस कम ज़्यादा हो सकता है मतलब बीम की ड़लाई जो है कम ज़्यादा कही पर ज़्यादा होगी कही पर कम होगी तो उससे क्या होगा दोस्तों उसका असर अपने बिल्डिंग पर होता है पॉलम में बिल्कुल भी मिट्टी नहीं रखना लगा दे चिपट इट आइसे नजीक दिवाल को चटा किया बाज बराबर है बाज इदर से ऐसा लगाते जाना उदर खड़ांगा लगा देना दोनों येट के बीच में ग्याप मत रखा नहीं उसमें माल जाएगा माल भी जाएगा और सेमेट का जो रसा रहे था ना तो पूरा सेमेट का तेरी निकल जाता है उसमें दबा दबा उसको हाँ हाँ उदर खड़ा रख दे तो लेवल आ जाएगे दूसरी बात बता रहा हूँ दोस्तो बीम में अगर सरिया की लैपिंग करवा रहे हैं लैपिंग तो करना ही पड़ती है सरिया 40 या उगन 40 फिट का ही आता है सरिया के डाया के हिसाफ से बीम में लैपिंग देना है और तीसरी बात बता रहा हो दोस्तो, शेट्रिंग पुरा ठोकने के बाद में बीम में लाइन दोरी लगाना बहुत जरूरी है और बीम में तीनों साइट से कवर ब्लोक लगाना भी बहुत जरूरी है नीचे से और डाये बाये साइट से क्योंकि नीचे इट लगाया है और इट जो है मिट्टी से बनी रहती है इसलिए नीचे से भी 25 mm का कवर ब्लोक लगाना है चौथी और बहुत ही इंपोर्डेंट बात बता रहूं दोस्तो डलाई करते समय अगर आपके पास वाइबरेटर है तो चलाना भी बहुत जरूरे है दोस्तो हमारा वाइबरेटर मचिन खराब हो गया है इसलिए सरिया से स्ट्रॉक लगा रहे है सरिया या तो बांबू से स्ट्रॉक लगाना है उससे हनिकॉम जैसी समस्याय नहीं आती है पाचवी और आखरी बात बता रहाओ दोस्तो गर का ग्राउंड बीम देते समय रिंग से रिंग की दूरी साथ इंच या आठ इंच बिल्कुल भी नहीं रखनी है पाच इंच या छे इंच या तो उससे भी कम रख सकते है इस साइट पर हमने छे इंच के सेंटर सेंटर पे रिंग बांदा है और चार सरिया 12 mm का बीम में दिया है 8 mm का रिंग बनाया है दोस्तो इस वीडियो में दी गई जानकरी ग्राउंड प्लोर, फ्रस्ट प्लोर और सेगंड प्लोर के लिए है किन्न के ला मारा का आड़े आदे पूडे किन्न करें बांदा है यह यह प्लोरण प्लोर, तप्लोर, जचाम है दोस्तोर, प्लोर, जब्लोर, जब्लोर अर्ष। अर्ष। प्रून्चट अर्ष। जयो ग्रह समय कर दो आए जले आए जिलेप मस्ता है का भीम अरे पलाय भी बारी होते हैं आराये देखना कितला चिकना निंग नाता है जिलेगा जाता है